दियां गलियां सानू मिल जान यार दियां गलियां ते असां सारी खुदाई की करनी दिन महशर साडी बन जावे।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला हबीबिही सय्यिदना मुहम्मद व आले मुहम्मद व अस्हाब मुहम्मद मुबारक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतुल लिल आलमीन। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये आपको नज़र आ रहा है मस्जिद हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा, जो कि ताइफ में मौजूद है। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बारह साल ज़िंदगी के आपने आखिरी अय्याम में यहाँ पर तशरीफ़ फरमा रहे और आपकी मज़ार अक़दस भी इसी जगह में मौजूद है। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की ये मस्जिद माशाअल्लाह, यहाँ पर कुरान मजीद के नुस्खे जो कि पत्थरों के ऊपर लिखे हुए हैं, सहाबा कराम जिस तरह महफूज रखा करते थे, ये इस मकतबा में मौजूद हैं। तो ज़रूर आएँ आप ताइफ में। आज छुट्टी की वजह से जो है ये मकतबा उन्होंने बंद किया हुआ है और हम अंदर तो नहीं जा सके। इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम में कभी अगर अल्लाह पाक ने मौका दिया तो इसकी ज़ियारत भी आपको कराऊंगा। मेरी ख्वाहिश है कि जो दोस्त आने के लिए बेचैन हैं या जिनको ख्वाहिश है और नहीं आ पा रहे तो उनको यहाँ से ज़ियारत करा दिया करूँ। तो आप ये ताइफ में आज हमने प्रोग्राम किया था ताइफ में जाने के लिए, ताइफ की ज़ियारत के लिए, हज़रत अम्मा हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु अन्हा उनका गांव देखने के लिए और ताइफ की ज़ियारत जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए थे। जब आपने ताइफ के सरदारान ताइफ को दावत के लिए पैगाम भेजा था, तो हम अभी इस ताइफ का सफ़र शुरू किए हुए हैं। ये आप देख रहे हैं खूबसूरत मनाज़िर अलहद्दा रोड की तरफ से जाते हुए। ताइफ में माशाअल्लाह बेहतरीन मौसम, जैसा कि आप सब जानते हैं कि ताइफ एक खूबसूरत मकाम है सैर व तफरीह के लिए। ठंडा मकाम है, ठंडी हवाएं, बेहतरीन मौसम।
अभी यहाँ पर ये आप चेयर लिफ्ट भी देख रहे हैं, बच्चों के लिए भी ख़ास तफरीही मौक़े हैं यहाँ पर। उम्रा ज़ायरीन अक्सर जो आते हैं, अभी ताइफ में हुकूमत की तरफ से पाबंदी बिल्कुल हटा दी गई है, तो आप यहाँ पर भी विज़िट किया करें। ज़ियारत के अलावा भी मौसम को भी इंजॉय करें। अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ फ़रमाए। ऐसा ऐसा हम अपने सफ़र की तरफ बढ़ रहे थे, ये खूबसूरत मनाज़िर मैंने सोचा आपको इसकी भी ज़ियारत कराता चलूँ। और आप जैसे हमारे पाकिस्तान में ये मकामात हैं शुमाली इलाका जात में, ऐसे ही बिल्कुल ताइफ का मौसम बेहतरीन, खूबसूरत ठंडी ठंडी हवा और दिलकश पहाड़। अल्लाहुम्मा सल्ली अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मद आल मुहम्मद अस्हाब मुहम्मद मुबारक वसल्लम। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, मेरे मालिक के नज़ारे क्या कहने। अभी आहिस्ता आहिस्ता हम जैसा कि सफ़र आप देख रहे हैं जारी है हमारा। सबसे पहले जो है हमने प्रोग्राम किया कि मस्जिद हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु अन्हुमा के ज़ियारत के बाद, अभी मैंने आपको पहले कुछ लम्हात पहले भी जो इसकी ज़ियारत कराई थी, ये देखिए ये वो मकाम है जहाँ पर हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी बारह साल यहाँ पर क़याम फ़रमाया और दावत तबलीग़ व इस्लाम के लिए यहीं पर मरकज़ बनाया। तो ये आज वहाँ पर जामिया अब्दुल्ला इब्न अब्बास मौजूद है और इसके अंदर जो है एक मकतबा वाक़ है जहाँ पर पत्थरों के ऊपर आयात कुरानी नक्श हैं, जिस तरह सहाबा कराम उनके ऊपर आयात कुरानी लिख कर महफूज किए हुए थे। ये इसके अंदर नुस्खे मौजूद हैं। तो इंशाअल्लाह मैंने पहले भी ऐसे बताया आपको। तो अभी आज छुट्टी होने की वजह से जो है मकतबा बंद है, तो इसकी ज़ियारत आपको मिलेंगी। यहाँ पर कुरान मजीद के नायाब नुस्खे भी रखे हुए हैं इस मकतबा के अंदर में। तो ये और अभी हमारी मंजिल जो है ये दोस्तों मैं आपको ये मकाम पर लेके आया हूँ। ये वो जगह है जहाँ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के दिन यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे, जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे ज़िंदगी का जो है सबसे मुश्किल तरीन दिन आपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करार दिया। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि ग़ज़वा उहद के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके लिए ग़ज़वा उहद से बढ़कर भी तकलीफ़ दे दिन कोई था? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, मेरी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल तरीन दिन ताइफ का दिन था।
तो ये वो मस्जिद है Masjid Alkooh, जो कि ताइफ में मौजूद है, अलमसना के एरिया कहा जाता है ये। तो मैं यहाँ पर आपको लेके चलता हूँ, इसकी मस्जिद की ज़ियारत भी कराता हूँ और वो जगह बताता हूँ जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी हालत में तशरीफ़ फरमा हुए थे। कुछ देर के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर आराम फरमाया और कुफ़ारान ताइफ ने जो इस सामने मैं पत्थर दिखा रहा हूँ इसको आपके ऊपर धकेलने की कोशिश की। रब ताला की कुदरत से ये पत्थर छोटे से पत्थरों के ऊपर जो है रुका हुआ है। ये है और Masjid Alkooh, Masjid Alkooh यहाँ पर अरबी में भी इसका मज़मून लिखा हुआ है। तो कहने का मकसद ये है, यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ताइफ वालों को दावत तबलीग के लिए तशरीफ़ लाए तो उन्होंने कुछ ओबाश नौजवानों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया और आपको शदीद ज़ख्मी कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टखने मुबारक के ऊपर पत्थरों के निश पत्थरों से पत्थर पथराव करते थे, जिसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक शदीद ज़ख्मी हो गए और इतना ज़ख़म हुआ, खून खून जम गया पाँव के अंदर, आपकी नालैन मुबारक जो खून से तर हो गई। और इस पत्थर के बारे में कहा जाता है, ये सामने जो पत्थर आप दिखा रहे हैं इसको सुर्ख नज़र आ रहा है आपको, यहाँ पर कुछ देर के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही टेक लगा कर तशरीफ़ फरमा हुए थे। तो ये वो मस्जिद का अंदर का मंज़र है, अभी मस्जिद बना दी गई है। यहाँ पर उस टाइम में अल्लाह आलम क्या सूरत हाल थी। तो जैसा कि मैंने आपको ये ज़ियारत कराई है, तो ये सामने पत्थर भी मैंने आपको बताया। इस आराम के दौरान उन्होंने कहा, कोशिश की कि इस पत्थर को धकेला जाए। रब की कुदरत से ये पत्थर जो है बहुत बड़ी एक चट्टान है, छोटे से पत्थरों के ऊपर रुका हुआ है। ये अल्लाह पाक की कुदरत के कुफ़ारान ताइफ के इरादे से वो अपने इरादे में कामयाब ना हो सके। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर आराम फरमा हुए और और कुछ ओबाशों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंधे मुबारक से पकड़ कर उठा कर कहा कि आप चलें। तो उनका मकसद यही था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ पहुंचाई जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला हबीबिही सय्यिदना मुहम्मद व आले मुहम्मद व अस्हाब मुहम्मद मुबारक वसल्लम। ये कुछ ग्रुप काफ़िले जी की सूरत में आए हुए हैं, बांग्लादेश से, पाकिस्तान से, मुख्तलिफ़ अपनी कौमियत रखते हुए यहाँ पर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो मकामात की ज़ियारत कर रहे हैं जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं पत्थरों के ऊपर दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए ताइफ में तशरीफ़ लेकर गए और कुफ़ारान ताइफ को यहाँ पर दावत व तबलीग के लिए हुक्म दिया, जिसके यहाँ पर आपको निशानात भी मिल रहे हैं। ये वो पत्थर हैं जहाँ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक लगे हुए हैं। इन्हीं पत्थरों ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की हुई है और अपनी हालत में मौजूद हैं। ये मकाम ज़रूर देखना चाहिए दोस्तों, क्योंकि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं जगहों पर पैदल तशरीफ़ फरमा हुए और कुफारान के ताइफ कुफारान ताइफ के ज़ुल्म सितम को बर्दाश्त किया। जैसा कि मैं अर्ज़ कर रहा था, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ताइफ का दिन मुझे सबसे तकलीफ़ दे दिन था। ये वो जगह थी जहाँ पर ताइफ वालों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शदीद ज़ख्मी कर दिया और आपको यहाँ पर कुछ देर के लिए आराम फरमा हुए। तो कुछ ताइफ के औबाश आते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों को पकड़कर उठा कर चलने की कोशिश करते कि आप चलें, और वो उनका निशान आपके टखने मुबारक थे जो कि शदीद लहूलुहान होने जाने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थोड़ी कराहत हुई और कमज़ोरी की वजह से इस मस्जिद में तशरीफ़ फरमा हुए। इतने में मलाइक जबल जो कि पहाड़ों का फ़रिश्ता है वो हाज़िर हुआ रब की कुदरत से और अर्ज़ की, या Rasool Allah Saw ka waqia taf, आप अगर मुझे हुक्म दें तो इन पहाड़ों के दरमियान ताइफ वालों को कुचल दूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, मेरे आका रहमतुल्लिल आलमीन है। आपने फरमाया, मैं रहमत बनाकर मबूस किया गया हूँ, तो मुझे उम्मीद है कि इस जगह से जो है इनकी कौम से अल्लाह पाक मुसलमान पैदा फरमाएगा और वो दीन इस्लाम के लिए तक़वियत देंगे। तो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु और कबीला बनी सक़ीफ़ यहीं से ताल्लुक़ रखते थे, जो कि बाद में इस्लाम के लिए उनकी बहुत सारी खिदमात हैं। तो आज जो है ताइफ में बहुत ही खुशहाली अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से, आपकी दुआओं से ताइफ वाले और पूरे अहले अरब, अहले इस्लाम, पूरे आलम इंसानियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के तुफ़ैल अल्लाह पाक अल्लाह पाक के लुत्फ़ व करम के सदक़े में पूरी उम्मत जो है खुशहाली की ज़िंदगी बसर कर रही है। ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा है, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफ़ार को तकलीफ़ें उठाने के बावजूद बद दुआ नहीं दी, आपने सब के लिए दुआएं की हैं। दुआ है रब कायनात प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। यहाँ पर मेरे दोस्तों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह अन्हु, वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र में आपके साथ थे। उनकी कोशिश हुआ करती थी जब ताइफ़ान ताइफ के ताइफ के कुफ़ार जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ख्मी कर रहे थे, तो वो कोशिश कर रहे थे कि चारों तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे पीछे दाएं बाएं जितनी हो सकी उनसे कोशिश करते रहे कि आपको पत्थरों से बचाया जाए। उसके बावजूद प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी हालत में यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हुए और आपने ताइफ वालों के लिए दुआ फरमाई और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के सदक़े में ताइफ वालों को ईमान की दौलत से नवाज़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं के सदक़े में आप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाला दुआओं के सदक़े में ताइफ वालों को दौलत ईमान से नवाज़ा। ये वो बाग़ है जहाँ पर हज़रत अद्दास रज़ी अल्लाह अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अंगूर पेश किए आपकी खिदमत में, जो कि अद्दास हज़रत अद्दास बाद में मुसलमान हो गए थे। ये इस बाग में तशरीफ़ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी खिदमत में जो है उन्होंने अंगूर पेश किए। ये वो अंगूर भी है और ये वो मस्जिद हज़रत अद्दास रज़ी अल्लाह अन्हु जो कि बाद में मुसलमान हो गए थे, ये उनके नाम से मस्जिद है। हज़रत अद्दास का ताल्लुक़ नैनवा से था। नैनवा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का शहर था। जब हज़रत अद्दास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए तो आपने पूछा कि तुम कहाँ से हो? आपने फरमाया, अर्ज़ की कि मैं नैनवा से हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नैनवा मेरे भाई यूनुस के शहर से। तो हज़रत अद्दास ने रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि आप हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को कैसे जानते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यूनुस मेरे भाई, वो भी अल्लाह के नबी और मैं भी अल्लाह का नबी हूँ। तो इसके बाद हज़रत अद्दास रज़ी अल्लाह अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इस्लाम कबूल किया और शर्फ़ सहाबियत से शर्फ़ सहाबियत उनको अता हुआ। अभी हम दोस्तों जा रहे हैं ताइफ़ की तरफ, कबीला Bani saad. ये मैं आपको रास्ते की एक निशानी बता रहा हूँ। ये एक साइड में एक लैंप है। तो काफ़ी दोस्त जो है ताइफ़ में आते हैं, उनको रास्ते का नहीं मालूम। अगर मैं आपको यहाँ पर अपना व्हाट्सएप नंबर भी सेंड कर दूँगा, किसी दोस्त को ज़ियारत के लिए आना है तो मेरे साथ राब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह मैं आपको इस रास्ते का बताऊँगा भी, अगर हो सकेगा तो आपके लिए जो भी हो सकेगा मैं इंशाअल्लाह आपको इस रास्ते में और इस ज़ियारत के लिए काफ़ी सारी मालूमात बताऊँगा। तो ये एक रास्ता जो मैंने आपको बता रहा हूँ, कुछ कोशिश की है मैंने कि अगर आप यहाँ पर आएँ, आप सिर की लोकेशन डाल देंगे ताइफ़ अल सिर, यहाँ से सिर के बाद जो है कबीला Bani saad का बोर्ड नज़र आएगा। तो ये इस रास्ते से आते हुए आपको कुछ मैंने निशानियाँ भी बता दूँगा। ये बोर्ड नज़र आएगा शगसान का। इस शगसान से जो है उल्टे हाथ पे आप जा, एक रोड जा रहा है, इस पे आप चले जाएंगे। यहाँ से तकरीबन जो है ग्यारह किलोमीटर है वो मकाम जहाँ पर हज़रत बीबी Halima सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा का गांव था। अब क्योंकि Bani saad का कबीला और उनकी जो आबादी है, जो शख्सान से मैंने उल्टे हाथ पे बताया, इससे तकरीबन दो किलोमीटर आगे है सीधा रोड जो जा रहा है। लेकिन जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन में तशरीफ़ लेके आए थे, हज़रत Halima sadiya रज़ी अल्लाह अन्हा जब आपको लेकर इन्हीं जगहों पर आई थी, ये मैं वहाँ पर आपको लेके चल रहा हूँ। ये रास्ते की थोड़ी थोड़ी आपको मालूमात भी होती जाएगी, आप इंशाअल्लाह वीडियो देखेंगे तो आपको रास्ते की मालूमात भी होती जाएंगी और इंशाअल्लाह रब कायनात के फ़ज़ल व करम से आप आराम से जो है वो उस जगह पर पहुंच जाएंगे जहां पर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा का गांव था, जहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा मक्का से लेकर यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हुई थी। तो ये वो जगह आप पर हम पहुँच चुके हैं। इससे देखें आप, ये थोड़ा सा कच्चा रास्ता है इस साइड में। ये लाज़मी बात है कि जो जानने वाला हो उसको ही मालूम होगा। इसके अलावा बहुत ही मुश्किल से ये रास्ता मिलता है और ये जगह की लोकेशन सबको नहीं मिल सकती। तो इंशाअल्लाह मैं अपना व्हाट्सअप नंबर इसके ऊपर लिख देता हूँ, स्क्रीन पर भी आपको नज़र आएगा इंशाअल्लाह। उसके अलावा भी मेरा फ़ोन नंबर भी होगा, आप जो भी भाई आए मेरे से राब्ता करेंगे तो इंशाअल्लाह मैं उनको रास्ता भी बताऊँगा। तो हम अभी जो जा रहे हैं ये वो मकाम है जहाँ पर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के दिन गुज़रे। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा का ये वो गाँव था जहाँ पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीन साल कमोबेश तशरीफ़ फरमा रहे और हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना दूध पिलाया। ये वो जगह है, अभी हम कुछ ही देर में यहाँ पर पहुँच जाए पहुँच गए हैं, बल्कि ये थोड़ा सा रास्ता जो है ख़राब है क्योंकि बारिशों की वजह से ये एक घाटी है, तो बारिशों का पानी यहाँ से गुजरा गुज़रता है, तो इसकी वजह से ये रोड अक्सर टूट फूट का शिकार हो जाता है। तो ये अभी हम बिल्कुल पहुँच गए हैं हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के गाँव में। सुबहान अल्लाह, आप ज़ियारत करें और देखिए कितना खूबसूरत मौसम है। यहाँ पर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी के बचपन की ज़िंदगी के अयाम यहाँ पर गुजारे और यहाँ पर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा का एक गांव वाक़ था जो कि अब तो यहाँ से आबादी दूसरी साइड में चली गई है, तो लेकिन इसकी खूबसूरती, इसकी खुशबू आज भी पता देती है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हुआ करते थे। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन मौसमों में इन खूबसूरत जगहों पर तशरीफ़ फरमा हुआ करते थे। ये काफ़ी सारे दोस्त भी आए हुए हैं ज़ियारत के लिए। ये दोस्तों मैं जो आपको ये जगह बता रहा हूँ, यहाँ पर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के घर मुबारक हुआ करते थे। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाया करते थे। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन गुज़रा और यहीं पर जो है हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के गाँव में बकरियाँ जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत बीबी शीमा रज़ी अल्लाह अन्हा जो कि बाद में मुसलमान हो गई थी, तो वो भी ग़ज़वा हुनैन के बाद जो है दावत इस्लाम कबूल किया था उन्होंने। ये वो जगह है जहाँ पर कुछ अरसा पहले तक भी एक कमरे की हालत नज़र आती थी कि यहाँ पर एक कमरा था। तो कुछ अरसा पहले यहाँ पर इन इस इन जगहों को जो है मुनहदम कर दिया गया था।
फिर काफ़ी अरसे के बाद यहाँ पर आना हुआ तो देखा यहाँ पर दोबारा से उसके साथ में जगह, ये बिल्कुल कंफर्म तो मैं नहीं कहूँगा कि कौन सी जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और हज़रत हलीमा सादिया रज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर हुआ करते थे, लेकिन ये वो जगह है, ये वो मकाम है, ये वो पहाड़ हैं जहाँ पर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए थे और हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के बकरियों को चराते। और आप हलीमा हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा जब मक्का से तशरीफ़ लाई तो इन्हीं जगहों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर इन्हीं जगहों पर तशरीफ़ फरमा हुई। ये वो घर के नक्शे नज़र आ रहे होंगे आपको, जहाँ पर कुछ दोस्तों ने जाए नमाज बिछाई हुई है ताकि यहाँ पर आकर, ऐसी बाबरकत जगह है जहाँ पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन गुज़रा। आज भी इन पत्थरों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू आती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक यकीनन इन्हीं पत्थरों पर, इन्हीं पहाड़ों पर पड़े होंगे। ये कोई दोस्तों पत्थर वो नहीं है कि जो कहीं से उठा के लाए गए हैं, ये सदियों से इन्हीं जगहों पर मौजूद हैं। यकीनन इन्हीं को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहों को देखा होगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव को इन्हीं पत्थरों ने चूमा होगा। यही वो पत्थर हैं जहाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेलते होंगे। यही वो जगह हैं जहाँ पर शायर कहता है कि हलीमा मैं तेरे मुकद्दरां तो सदके, हलीमा मैं तेरे मुकद्दरां तो सदके, तू मदनी दा झूला झूले दी भी होसे, तू सोहने दा मुखड़ा नूरानी नूरानी, तू तकदी ते रही ए चुमे दी भी होसे। जी मेरे भाइयों, तो ये वो जगह है जहाँ मैं मौजूद हूँ इस वक्त। ये उन्हीं कमरों में से है जहाँ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा लोरियाँ देकर सुलाती थीं। तो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर आराम फरमा हुआ करते थे, तो चांद आपके इशारों पे झूमता था। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, कैसे मुबारक घड़ियाँ होंगी, कैसी खुश नसीब होंगी अम्मा हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा जो प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिलाती होंगी, आपके साथ खेलती होंगी। तो मेरे भाइयों, सुबहान अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला हबीबिही सय्यिदना मुहम्मद व आले मुहम्मद असहाब मुहम्मद मुबारक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतुल लिल आलमीन।
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबी रहमत नबी रहमत नबी रहमत वकाशिफ़िल गुम्मत वकाशिफ़िल गुम्मत वकाशिफ़िल गुम्मत व मूल निअमत मुहम्मद व आलिहि व सहबिhi बारक वसल्लम। जी मेरे भाइयों, ये वो जगह है जहाँ हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाती होंगी। इन्हीं जगहों पर, इन्हीं बाबरकत जगहों पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए कर, हुआ करते होंगे। ये वो पहाड़ियाँ, ये वो मौसम जहाँ पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा जो कि इन्हीं बस्तियों में रहती थीं, और ये वो जगहें थीं जहाँ पर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत बीबी शीमा रज़ी अल्लाह अन्हा अपनी गोद में उठाकर बकरियां चराने के लिए जाती, जो कि हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाती कि मैं भाई मोहम्मद को लेकर जाऊंगी। तो हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती थीं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी छोटे हैं, इनको क्यों लेकर जाती हो? तो हज़रत बीबी शीमा रज़ी अल्लाह अन्हा अर्ज़ करती कि प्यारी अम्मी जान, जब मेरे भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ में होते हैं तो बकरियां इधर उधर भागने की बजाय चारा खाने के बाद घास यहाँ पर जो उनकी ग़िज़ा होती थी वो खाने के बाद ख़ुद ही वापस तशरीफ़ ले आती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक को बकरियाँ भी इतनी खुश नसीब थीं कि वो देखती रहती। बकरियाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू को सूंघ कर वापस आती। हज़रत शीमा चूँकि वो उनका भी बचपन ही था तो उनको दौड़ना नहीं पड़ता था बकरियों के आगे पीछे। आप जानते हैं जब बकरियों को चराने के लिए कैसे दौड़ना भागना पड़ता है। कभी आपने देखा है बकरियों को चरते हुए तो आपको अंदाज़ा होगा कि बकरियां कैसे इधर उधर भागती हैं। लेकिन हज़रत शीमा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि जब मेरे भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ में होते तो बकरियां जो है चारा चरने के बाद वापस आराम से आ जाती और बा अदब होकर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उनकी ज़ियारत करती रहती थी। ये वो सामने मैं एक जगह आपको वहाँ पर बता लेके जा रहा हूँ जहाँ पर कहा जाता है कि वाक़या जो है शक के सदर, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक खोल कर फ़रिश्ते हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम और फ़रिश्ते जो है अल्लाह के पाक के फ़रिश्ते आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक चाक करके उनको धोया, जो कि आपने सीरत की किताबों में से सुन रखा है ये वाक़या। तो इन्हीं वादियों में से यकीनन एक वादी रही होगी जिसके बारे में वाक़या शक सदर यकीनन इन्हीं जगहों पर वाक़ हुआ होगा। मैं आपको यकीनन इसलिए कह रहा हूँ, ये नहीं कह रहा हूँ कि ये वो जगह है ताकि इसमें कुछ गलत ना हो जाए, लेकिन ये तो बात कन्फर्म है कि यही जगह थी वो, ये खुशबू वाली मुअत्तर जगह थी। और कुछ अरसा पहले यहाँ पर एक दरख्त हुआ करता था, यहाँ पर एक मैं आपको थोड़ा आगे चल के बताता हूँ। अब जो है उस दरख्त को काट कर उसको जला दिया गया है, क्योंकि काफ़ी अर्सा पहले मैंने भी एक वीडियो देखी थी जिसमें हमारे इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान से जो भाई आते हैं उन्होंने धागे बांध कर मन्नतें मांगना शुरू कर दी, जिसकी वजह से ये इस जगह को भी मुनहदम कर दिया गया और इस दरख्त को काट कर जला दिया गया था। ये सामने मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये वो दरख्त है जो कि यहाँ पर कुछ अरसा पहले मौजूद था। इसी के बारे में लोगों ने कहना भी शुरू कर दिया था कि इसके नीचे जो है वाक़या शक के सदर रूनुमा हुआ था, तो जिसके बाद इस दरख्त को काट कर जला दिया गया। तो मेरे भाइयों, आपसे इल्तिजा है, गुजारिश है कि ऐसी बाबरकत जगहों की आप ज़ियारत करें, बेशक ज़ियारत करें, लेकिन अपने अकायद भी सीधे ही रखें। यहाँ पर आएँ, आप दुआ करें, बेशक ये मकबूल जगह है, यहाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन गुज़रा है, बेशक इससे कोई बढ़कर बाबरकत जगह हो ही नहीं सकती। आप आएँ, दुआएं करें, रब के ख़ज़ाने मांगें, अल्लाह पाक की कुदरत के नज़ारे देखें। ये उसके साथ ही एक बाग़ है जहाँ पर अनार की फ़सल आपको नज़र आ रही है। इसके अलावा भी कुछ दरख्त हैं यहाँ पर, तो जिनके बारे में मुझे मालूम नहीं है, लेकिन अनार और कुछ सब्जियाँ यहाँ पर उगाए हुए मकामी हज़रात आज भी इन्हीं जगहों से फ़ायदा मंद हो रहे हैं जहाँ पर फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के अयाम गुज़रे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबुएँ आज भी इन्हीं जगहों से आ रही हैं। तो आपसे गुजारिश है कि मेहरबानी करें, आप इन जगहों पे आएँ, ज़ियारत करें। ज़ियारत भी इस गरज़ से कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन जगहों पर तशरीफ़ फरमा हुए थे। इन मौसमों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के दिन गुजारे हैं। तो इनमें कुछ अपनी गलतियों की वजह से दूसरों के लिए मसाइल पैदा ना करें। ऐसा ना हो कि ये रास्ते बंद कर दिए जाएं और आप और हम इन जगहों की ज़ियारत से महरूम हो जाएं। दुआ है रब कायनात हमारे इस सफ़र को अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फ़रमाए। तो ये मेरे भाई आए हुए थे कुछ अब हमारे गांव से, ख्वाजा यासिर साहब, इनसे भी मैं यही कह रहा था कि ये जो वो जगह है ये हमारे लोगों की गलतियों की वजह से जो है इस दरख्त को काट दिया गया है, शायद हुकूमत की तरफ से या कि मकामी अफराद की तरफ से, जो कि ये देख रहे थे कि हमारे लोगों ने इस जगह को गलत तरीके से मंसूब कर दिया है। तो कोशिश करनी चाहिए कि यहाँ पर जो है कम अज़ कम आकर आप ऐसे काम ना करें जिसकी वजह से दूसरों के लिए मसाइल पैदा हों। रब कायनात अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारी इस कबूल हाज़िरी को कबूल मकबूल फ़रमाए। और मैंने कोशिश की है कि यहाँ की आपको ज़ियारत कर सकूँ मुकम्मल इस एरिए की, तो मकसद यही था और नीयत भी यही है कि आप जो है अपने घरों में बैठकर इस जगह की ज़ियारत करें जहाँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन गुज़रा और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ूबसूरत अयाम ज़िंदगी यहाँ पर गुज़ारे आपने। तो आप आएँ, बेशक ज़ियारत करें, ज़ियारत करने के बाद आप दुआएं मांगें। बेशक ये मकबूल जगह है, बाबरकत जगह है जहाँ हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव लगे हैं। ये खूबसूरत जगह, खूबसूरत मौसम, ये वादी, इसका नज़ारा करना एक खुशी का बायस है। खुशी मिलती भी है, खुशी होती भी है। जहाँ पर आएँ, अब देखें आप, ये अनार लगे हुए हैं, मुझे इनको देख के ही ऐसा फ़ील हो रहा है जैसे मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुशबुएँ यहाँ पर समेटे हुए हूँ। और अभी जो है हम ताइफ में आने के बाद, सफ़र के आने के बाद यहाँ मस्जिद मीक़ात अल-सैल कबीर की तरफ आए हैं। तो इसकी आप ज़ियारत भी करें और उम्रा अगर करना चाहते हैं वापसी के लिए तो आप यहाँ से एहराम बांधें और यहाँ से आप उम्रा करें। दुआ है रब कायनात हमारी इस खिदमत को कबूल व मकबूल फ़रमाए और अपनी बारगाह में हमारी इस हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मस्जिद का अंदर का हिस्सा और अभी कुछ देर के बाद बाहर दिखाऊंगा कि काफ़ी सारे।
जी दोस्तों, ये मस्जिद मीक़ात जो राना है, यहाँ से ताइफ वाले हज़रात जो है उम्रा के लिए यहाँ से आके एहराम बांधेंगे। तो जैसा कि आपको पता है, ताइफ से आने वालों के लिए जो मीक़ात है ये मीक़ात सेल कबीर में है। यहाँ सर आके आप दो रकात नफिल नमाज एहराम पढ़कर हरम शरीफ में जाएंगे और उम्रा करेंगे। और जैसा कि आपको पता है, ऐसे ही जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, और मौसम काफ़ी खूबसूरत हो गया है अल्लाह के फज़ल व करम से। माशाअल्लाह बच्चे खुश हो रहे हैं इस मौसम को देख कर। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। मस्जिद मीक़ात सेल कबीर देख सकते हैं आप, यहाँ पर काफ़ी उम्रा ज़ायरीन मौजूद हैं इस टाइम। इसी दफ़ा एक दफ़ा मैंने यहाँ पर वीडियो बनाई थी जो कि अयाम कोरोना में थी, तो उस टाइम में यहाँ पर कोई भी बंदा नज़र नहीं आया था। अब माशाअल्लाह हर तरफ से उम्रा ज़ायरीन के काफ़िले मौजूद हैं जो Ziyart Taif के लिए जाते हैं और वापसी में <clears throat> उनको उम्रा करना होता है, तो यहाँ से आकर एहराम बांध लेते हैं। ये मालेशिया मालेशिया के उम्रा ज़ायरीन एहराम बांध कर वो भी मौजूद हैं। अल्लाह सबका आना कबूल फरमाए। मैंने क्योंकि उम्रा नहीं करना था इसलिए मैं नमाज़ असर पढ़नी थी, मैंने नमाज़ असर पढ़ी और अभी जो है वापसी है इंशाअल्लाह मक्का की तरफ। अल्लाह सबके लिए आसानी फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।